हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। एक बार फिर से कप्तानी का कीड़ा जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के भीतर में काटने लगा है। एक बार फिर से बाबर आजम को कप्तानी से हटाओ वाला नारा चलने लगा है। आपको बता दें कि 14 तारीख से सीरीज शुरू हो रही है, लेकिन उससे पहले साजिशें भी शुरू हो चुकी है और ये लंबे समय से चल रही है। टी ट्वेंटी की कप्तानी करते हुए बाबर आजम नजर आएंगे और तीन मैच जीत लेते हैं तो विश्व क्रिकेट टी ट्वेंटी क्रिकेट इतिहास में सबसे ज्यादा मैचेस जिताने वाले कप्तान बन जाएंगे बाबर आजम। फिर भी लोगों को रास नहीं आती और उनका एक ही नारा होता है कि बाबर आजम को कप्तानी से हटाओ। ऐसा लगता है बाबर आजम को कप्तानी से हटा देंगे तो पाकिस्तान की टीम जो है ना आर्थिक स्तर पे जो है अमेरिका से भी ज्यादा ऊपर चल जाएंगे। मतलब ग्लोबल वार्मिंग का कारण भी बाबर आजम है। एजेंडाबाज कुछ भी ठहरा दो, हर चीज का कारण, कोरोना जो आया ना उसका भी कारण जो है बाबर आजम ही है। खैर, हम आपको जो है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पाकिस्तान के कप्तानों का क्या कुछ रिकॉर्ड रहा है वो मैं आपको बताने वाला हूं। मिनिमम ट्वेंटी मैचेस में ले रहा हूं, मिनिमम ट्वेंटी मैचेस में जिन्होंने कप्तानी की और उनका रिकॉर्ड क्या रहा है और क्या सच में बाबर आजम इतने ज्यादा बुरे हैं कि उनको कप्तानी से हटा दिया जाए। टी ट्वेंटी में बात करते हैं। बाबर आजम ने अभी तक छियासठ टी ट्वेंटी मैचों में कप्तानी की है, फोर्टी मैचेज उन्होंने जिताया है, इक्यावन मैचेज में हार का सामना करना पड़ा है और पांच मुकाबले ऐसे थे जो कि बेनतीजा रहा, यानी उसका कोई परिणाम नहीं निकला। ऑलरेडी पाकिस्तान के सबसे सफल कप्तान बन चुके हैं, इनसे ज्यादा किसी भी पाकिस्तान के कप्तान ने अपनी टीम को मैचेस नहीं जिताया है। और बाबर आजम का विनिंग परसेंटेज जो है वो छियासठ का है, यानी छियासठ परसेंट जो है मुकाबले इनकी कप्तानी में पाकिस्तान ने अपने नाम किया है। इसके बाद शाहिद अफरीदी है। शाहिद अफरीदी ने तैंतालीस मैचों में कप्तानी की, इन्होंने उन्नीस मैचों में जीत मिली, तेईस मैचों में हार मिला है। पैंतालीस मतलब बहुत घटिया है इनका रिकॉर्ड, बहुत घटिया रिकॉर्ड है, पैंतालीस विनिंग परसेंटेज, यानी जीत से ज़्यादा पाकिस्तान को इनकी कप्तानी में हार का ही सामना करना पड़ा है। तो ऐसे में जब ये टीवी पे ज्ञान दे अगर कप्तानी को लेके तो बिल्कुल भी मत सुनिएगा और बोलिएगा आप अपना शक्ल जाके आईने में जाके देख लीजिए कि आपने अपनी कप्तानी में पाकिस्तान को कितने मुकाबले जीता है। सरफराज अहमद का नाम आता है। सरफराज अहमद ने सैंतीस मैचों में कप्तानी की, उनतीस मैचेस जीताए, आठ मैचों में हार का सामना करना पड़ा और इनका विनिंग परसेंटेज जो है वह अठहत्तर का। One of the finest T twenty captain that world cricket ever had. इनकी कप्तानी में पाकिस्तान ने लगातार ग्यारह टी ट्वेंटी सीरीज अपने नाम किया था, वर्ल्ड नंबर वन टीम बनी थी। लेकिन साजिश जो आज बाबर के साथ हो रहा है वो कभी सरफराज अहमद के साथ हो चुका था। तो सबसे सफल कप्तान अगर कोई हुआ है तो वो सरफराज अहमद है। टाइटल नहीं जीता है वो अलग बात है, लेकिन टीम को नंबर वन पे पहुंचाया भी था और बाबर आजम जो है दूसरे पायदान पे इस समय विनिंग परसेंटेज में।
अब आते हैं मोहम्मद हफीज़ पे। मोहम्मद हफीज़ ने 29 मैचों में कप्तानी की, 17 में जीत मिली, 11 में हार। इनका विनिंग परसेंटेज 60 का, यानी बाबर आजम से भी नीचे। तो ये भी अगर कभी टीवी पर बैठ के कप्तानी को लेकर ज्ञान दे तो इनको भी मत सुनिएगा और बोलिएगा कि पहले आईना जाके देख के आओ, अपनी शक्ल जाके देख के आओ कि तुमने अपनी कप्तानी में पाकिस्तान को कितना मैचेज जिताया है। इसके बाद शोएब मलिक का आता है। शोएब मलिक ने 20 मैचों में कप्तानी की, 13 में जीत मिली, 6 में हार और एक मैच जो है वो टाई रहा था, टाई रहा था। तो टोटल इनका जो विनिंग परसेंटेज है वो 67 का है शोएब मलिक का। यानी बाबर आजम जो है सबसे ज़्यादा मैचेज जीतने वाले कप्तान है पाकिस्तान के ओवरऑल, और अच्छा प्रदर्शन किया हुआ भी है इन्होंने अपनी कप्तानी में, बल्ले से भी रन्स बना है। तीनों जितने भी कप्तानों के मैंने आपको नाम गिनवाए हैं, इसमें अगर आप देखेंगे बतौर कप्तान प्लस बल्लेबाज भी जोड़ दें तो पता चलता है कि बाबर आजम ने बल्ले से भी खूब रन्स बनाए हैं, अपने दम पे मैचेस जिताए हैं और अपनी कप्तानी में तो उन्होंने मैचेस जिताए ही जिताए हैं। तो कोई रीज़न ही नहीं दिख रहा है मुझे कि बाबर आजम को आप कप्तानी से हटा दो। इनकी कप्तानी में आप एशिया कप के फाइनल में पहुंचे, इनकी कप्तानी में आपने न्यूजीलैंड में जो ट्राई सीरीज हुई थी मल्टी टूर्नामेंट वो जीती है आपने, न्यूजीलैंड को न्यूजीलैंड में जाके हराया। इसके बाद आप टी ट्वेंटी विश्व कप के फाइनल में पहुंचे। इसके अलावा आपने टी ट्वेंटी विश्व कप के अलावा 2021 में जो वर्ल्ड कप खेला गया था वहां भी आप सेमीफाइनल में पहुंचे थे। बाबर आजम ने खुद 302 रन बनाए थे, सबसे ज़्यादा रन बनाए थे। अब जब इतने रन इस बंदे ने कूटे हैं तो दिक्कत क्या हो रही है? सब चीज़ लगभग मैं हमने आपको बता दिया है। अब वही है ना कि गलती अगर आप निकालोगे, नुक्स अगर निकालोगे तो कुछ से भी निकाल सकते हो ना, कमियां तो कहीं से भी निकाली जा सकती है, एजेंडा कहीं से कहीं से भी चलाया जा सकता है। हम तो सिर्फ स्टैट्स ही बता सकते हैं आपको। धन्यवाद।